Sri Sai Pet World के नए वीडियो में दोस्तों मैं गुरदीप सिंह आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का ये वीडियो ब्रीडर्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है जी, ठीक है जी। या फिर जो लोग जिनके पास घर में एक आध फीमेल है, फर्स्ट टाइम अपने डॉग को वो ब्रीड करवा रहे हैं, उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। वीडियो का टॉपिक है जी मदर की, प्रेग्नेंट फीमेल की, कंसीव्ड फीमेल की केयर कैसे करनी है बच्चे होने से पहले और बच्चे होने के बाद। सबसे पहले मैं एक बात बताना चाहूँगा कि मैं कोई वेट नहीं हूँ। मेरे को बहुत सारे कॉल्स आते हैं कि आप वेट हो तो आप मेरे हमें गाइड कीजिए। I am not a vet. मैं अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से आपको बता रहा हूँ कि जो मैं करता हूँ वो आपको बता रहा हूँ कि हाँ जी, इस वीडियो में जो मेरा एक्सपीरियंस है वो आपको मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि हाँ जी, मैं अपने डॉग की केयर कैसे करता हूँ। और आज तक मेरे पास भगवान की कृपा से, साईं की कृपा से कभी कोई प्रॉब्लम आई नहीं। आई है तो वो स्टार्टिंग में जब हमने शुरू किया था ब्रीडिंग तब आई भी है, लेकिन हम आगे धीरे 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 सीख के आज इस लेवल पे पहुंचे हैं कि हमारे पास प्रॉब्लम्स कम आती हैं। आती ज़रूर हैं, उसकी मर्ज़ी है जी, जब आनी है तो कुछ कुछ कर नहीं सकता, तो बट ये कि प्रिकॉशंस ज़रूरी है। तो मदर की केयर कैसे करनी है, सबसे पहले बच्चे होने से पहले आपने फीमेल को क्रॉस करवा लिया है, ठीक है जी। दस दिन तक सबसे पहले आपने ठंडी चीज़ें उसको देनी है, दही दो, लस्सी दो, या सिंपल घर की जो चपाती है वो दो। ज़्यादा जो गर्म चीज़ें हैं, कई बार लोग रॉयल कैनाइन डालते हैं, चिकन डालना शुरू कर देते हैं, एग्स डालना शुरू कर देते हैं। उससे क्या होता है कि कंसीव कह लो कि कई बार फीमेल नहीं कर पाती, जिसे कहते हैं कि ड्रॉप कर गई वो, तो वो चीज़ हो जाती है। उसको थोड़ा सा आप अवॉइड कीजिए। दस दिन नहीं कर सकते तो कम से कम एक हफ्ता तो ज़रूर कीजिए, ठीक है जी। उसके बाद जो रेगुलर डाइट है इसकी, पेडिग्री पपी फीड है, बहुत ही अच्छा ब्रांड है। तो ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है जी, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं। पेडिग्री पपी फीड है, बहुत अच्छी है, आप उसको 10 दिन के 12 दिन के बाद स्टार्ट कर सकते हो। इससे क्या है कि आपकी फीमेल हेल्दी रहती है। रॉयल कैनाइन भी है, वो भी आप स्टार्ट कर सकते हो, लेकिन हम वो कहते हैं कि रॉयल कैनाइन मिनी स्टार्टर जो है या मिनी जो है वो आपने अगर स्टार्ट करनी है तो कम से कम एक महीना बाद, एक महीने से पहले नहीं। एक महीने तक आपको क्लियर हो जाता है कि आपकी फीमेल कंसीव्ड है कि नहीं है। ऑलमोस्ट अगर उसके स्टमक में, पेट में पाँच छः बच्चे हैं तो वो एक महीने में शो हो जाती है। जिसके जिस फीमेल के बच्चे कम होते हैं वो कई बार नहीं भी शो होती। एक महीने के बाद आप अपनी फीमेल को, female dog को एग्स जो है, एक एग सुबह एक एग शाम को दे सकते हैं, वाइट पोर्शन।
तो उससे भी क्या है कि फीमेल को ताकत मिलती है, धीरे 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 उसकी इम्यूनिटी बूस्ट होती रहती है कि हाँ भाई जब पपी डिलीवर करने हैं तो उसको बहुत ज़्यादा ताकत की ज़रूरत होती है, लेबर पेन जब होती है तो बहुत उसको पावर की ज़रूरत होती है कि तो उस समय ये जो आपने डाइट दी होती है वो उस समय काम आती है। जब फीमेल को 10 दिन रह गए, 60 दिन पे फीमेल बच्चे जो है डिलीवर करती है अक्सर, कई बार बासठ दिन भी हो जाते हैं, कई बार तिरसठ भी हो जाते हैं, कई बार पैंसठ भी हो जाते हैं और कई बार 58 डेज़ 55 डेज़ पे भी बच्चे डिलीवर कर देती हैं। 55 डेज़ पे भी ऑलमोस्ट बच्चे बने होते हैं, तो कोई ऐसी प्रॉब्लम आती नहीं। टेम्परेचर को मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। तो अगर ठंडा एरिया है, ठंड बहुत ज़्यादा है तो आप उसको वार्म रखिए, अगर गर्मी बहुत ज़्यादा है तो आप उसके लिए कूलर या एसी का इंतज़ाम करके रखें। तो जब रह गए जी इसके 10 दिन, तब आपने क्या करना है कि इसका जो स्टमक है, इसके जो निप्पल्स हैं, उनको क्लीन करना है। और सबसे ज़रूरी चीज़ जो एक गलती बहुत सारे लोग करते हैं वो ये है कि हम डॉग को बाहर घुमाते हैं, सारे घुमाते हैं, कोई भी ऐसा नहीं कि नहीं घुमाता, लेकिन मैं ये रिकमेंड करूँगा, जो मैं करता हूँ मैं आपको वो बता रहा हूँ, मैं फिर से कहूँगा कि मैं वेट नहीं हूँ, ठीक है जी। मेरे हिसाब से आपको 10 दिन जब आपकी फ़ीमेल को रह गए बच्चे देने को, तो इसको बाहर निकल लेके जाना बंद कर दीजिए। वजह यह है कि बाहर जब हम लेके जाते हैं घास में या मिट्टी में, वहाँ पे बहुत सारा इन्फेक्शन है और डॉग्स का इन्फेक्शन है, उनको कोई बीमारी है, कोई पार्वो है, कोई डिस्टेम्पर है या कुछ और है, वो आपके डॉग को हो सकता है। उसके पेट के ऊपर जब वो सुसु पट्टी करते हैं तो उसके पेट के ऊपर या उसके बैक में वहाँ पे वो इन्फेक्शन पकड़ लेता है। उससे होगा क्या, आपके जो बच्चे होंगे उनमें जब पैदा होंगे तो डिलीवरी में प्रॉब्लम आ जाएगी। तो आप, मैं ये रिकमेंड करूँगा कि आप उसको बाहर लेके जाना छोड़ दीजिए। आपके घर का बैकयार्ड है, आपके घर पे टेरेस है, वहाँ पे आप उसको घुमाइए, वहाँ पे जो भी उसको फ्रेश होना है वहाँ पे करवाइए। और उसके बाद 10 दिन तक आपने डेली या कम से कम एक दिन छोड़ के उसके स्टमक को साफ़ करना है, निप्पल्स को साफ़ करना है, बिल्कुल क्लीन्ड होना चाहिए, हाइजीन पूरा मेंटेन होना चाहिए। अब आती है जी डिलीवरी का टाइम। डिलीवरी जब स्टार्ट हो गई, ठीक है जी, तो बच्चों के साथ जो फ्लूइड निकलता है वो डॉग ज़्यादातर जो है आपका जो फीमेल है वो उसको खाने की कोशिश करता है, वो खाता भी है। कोशिश करो कि वो ना खाए। अच्छा साफ क्लीन्ड टावल या कोई चादर या कुछ भी, कोई भी कपड़ा पहले से ही उसको स्टेरिलाइज करके रखो। आपको पता है कि अब वो दिन आ गया, तो उसको प्रॉपर क्लीन करके उसको बच्चे को आप क्लीन करो उस कपड़े के साथ, फिर उसको मदर को दो कि ले भाई अब तू ये बच्चा दूध पिलाओ। दूध पिलाने से पहले एक चीज़ और, शहद जो है बहुत अच्छा काम करता है। आप अपने बच्चे को एक बूंद शहद ज़रूर चटाओ। और उसके पहले बच्चे का जो कई बार क्या होता है कि ना अंदर फेस क्लीन नहीं होता उसका अंदर, तो उसको मुंह खोल के उसके उंगली जो है उसके अंदर दे के कह लो कि ना उसको अंदर से साफ़ करना है। कई बार क्या होता है कि नोज़ के ऊपर पानी यानी कि जो फ्लूइड होता है वो लगा रह जाता है, उसको सांस नहीं आ पाता, उसको क्लीन करना है। तो उसको अच्छे से क्लीन करना है, ना बाहर से बल्कि अंदर से भी। तो क्लीन करके फिर उसको मदर को दो। वही शहद की जो एक बूंद आपने बच्चे को दी है वही एक बूंद आप निप्पल पे लगा दो, बच्चा वहाँ से दूध पीना स्टार्ट कर देगा। ठीक है जी, तो ये सबसे ज़रूरी चीज़ है। अगर आप ये फॉलो करोगे तो मुझे नहीं लगता कि आपको कोई भी प्रॉब्लम इन फ्यूचर आएगी। अब आती है बात के बच्चे हो गए, अब मदर को कैसे यानी कि बच्चों की क्वालिटी कैसे बने, उनकी हेल्थ कैसे अच्छी रहे और मदर भी बिल्कुल ठीक रहे। कई बार क्या होता है कि मदर ने बच्चे डिलीवर किए, जिन लोगों को नहीं पता वो क्या करते हैं कि बच्चे जब डिलीवर हुए उसके दस दिन बाद मदर की हालत बिल्कुल पतली हो जाती है, बिल्कुल वीक हो जाती है। तो वो ना हो, वो कैसे ना हो, आप मदर को अच्छी डाइट दो। पेडिग्री प्रोफेशनल फीड है, बहुत अच्छी है। Royal Canin mother and pup mini starter जिसे हम कहते हैं वो आप दीजिए। तो ये दोनों मिक्स करके भी दे सकते हो, मैं ज़्यादातर मिक्स करके ही देता हूँ। ठीक है जी, दोनों मिक्स करके हम मदर को देते हैं। गर्म पानी में डाला, सोक किया उसको तो फूल गई फीड। उसके अंदर दो एग्स मिनिमम, स्मॉल ब्रीड के हिसाब से एक दिन में दो एग मिनिमम तो चाहिए ही चाहिए। मैं ज़रूर देता हूँ, आप मैं कोशिश करूँगा कि आप भी दो तो आपको रिज़ल्ट आपके सामने आएगा। तो दो एग्स डेली बहुत ज़रूरी है, वाइट पोर्शन ज़रूर दो एग्स का, उसी फीड में आप मिक्स कर दो। अब आगे आती है बच्चों की हेल्थ के ऊपर। जैसे ही बच्चे पंद्रह दिन के हुए, आप इनको रॉयल कैनाइन दे सकते हो। रॉयल कैनाइन जो मिनी स्टार्टर है उसको सेम वही मैश किया हुआ और सेरेलैक के साथ एक एक बूंद या दो दो बूंद या रॉयल कैनाइन का एक दाना मैश किया हुआ वो आप बच्चे को देना स्टार्ट कर दीजिए। उससे क्या होगा, आपके बच्चे की हेल्थ जो है वो बिल्कुल सही रहेगी। दूध तो मिल ही रहा है, लेकिन अगर थोड़ी बहुत भी कमी रह गई है तो वो कंप्लीट हो जाएगी। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो देखकर आपको ब्रीडिंग के बारे में काफ़ी हेल्प होगी आगे। जितना मेरे को एक्सपीरियंस था, जितना मेरे को पता था, जितना मैं कह लो कि बेसिक्स जो हैं वो मैंने इसमें इस वीडियो में क्लियर करने की कोशिश की है। तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा ये तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना प्यार हमें चैनल को सब्सक्राइब करके दिखाइए। इस वीडियो में जैसे आप देख रहे हो, जूजू है हमारे पास, Shih Tzu बच्चे जो हैं वो हमारे पास पड़े हैं। तो जिस किसी ने Shih Tzu बच्चे लेने हो या इसके अलावा कोई भी ब्रीड लेनी हो वो हमें कांटेक्ट कर सकता है। हमारे फ़ोन नंबर्स जो है आ, सामने फ्लैश हो रहे हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। All India delivery available है। मिलते हैं जी एक नए वीडियो में एक नई ब्रीड के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।